Hello everyone, welcome back to MLT journey. I hope आप लोग अच्छे होंगे। तो एक न्यू नोटिफिकेशन आपका निकला हुआ है एम्स की तरफ से, एम्स न्यू दिल्ली से। ये NORCET-7 की आपकी वैकेंसीज निकलती हैं, तो इसका इंपॉर्टेंट डेट वाला ये नोटिफिकेशन है और फुल डिटेल नोटिफिकेशन भी आ गया है। तो अभी मैं इसके बाद तुरंत आपको उसी पे लेके जाऊंगा। तो अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए जुड़े हों तो हमारे यूट्यूब चैनल पर आप ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। तो इसमें आपको बताया गया है आपकी कौन-कौन सी इंपॉर्टेंट डेट है, क्या फीस जाएगी आपकी, कौन-कौन से एम्स में आपकी वैकेंसी निकलती है नॉर्केट की, ठीक है। तो इसमें बीएससी नर्सिंग वाले ही अप्लाई कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं शुरुआत करता हूँ अच्छे से। ये नोटिस जो आपका निकला है एम्स न्यू दिल्ली की तरफ से निकला है। यहाँ पे दिया हुआ है All India Institute of Medical Sciences New Delhi examination section की तरफ से, और 31/7/2024 को ये नोटिस आ गया था। सबसे इंपॉर्टेंट आपका रहेगा नोटिस नंबर 99 2024 है। इंपॉर्टेंट डेट्स यहाँ पे दे रखी हैं NORCET-7। तो सबसे पहले आपकी इंपॉर्टेंट डेट्स ये कि कब आपके फॉर्म स्टार्ट होंगे, कब इसकी क्लोजिंग होगी, कब आप करेक्शन कर सकते हैं, कोई मिस्टेक हो जाती है तो कब आप स्टेटस देख सकते हैं, कौन सी सिटी में आपका एग्जाम वगैरह होगा, एडमिट कार्ड, कब आपका एग्जाम होगा। तो पहली बात यहाँ पे दी हुई है, पार्टिकुलर यहाँ पे दे रखा है, यहाँ पर आपकी स्टार्ट डेट दे रखी है, यहाँ पर क्लोजिंग डेट है। जैसे कि अगर आप ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन फॉर एप्लीकेशन करेंगे तो 1/8/2024 यानी कि आज से 1 अगस्त 2024 से आपके 21 अगस्त 2024 शाम के 5 बजे तक आप अप्लाई कर सकते हैं फॉर्म। इसके बाद विंडो फॉर करेक्शन आपकी चालू हो जाएगी, जो कि edit and registration form if any. तो अगर आपको कोई भी उसमें एडिटिंग करनी है तो आप बा-, 22 अगस्त से लेके 24 अगस्त 5 बजे तक आप अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद आपका स्टेटस की बात करता हूँ, status for registration and last date of correction of rejected images वगैरह होती हैं इसमें, तो इमेजेस दोबारा अपलोड करनी होती हैं, अदर डिफिशेंसीज वगैरह होती हैं। तो तीस आठ से लेके 30 अगस्त से लेके आपको मौका दिया जाएगा 2/9/2024 5 बजे तक। इसके बाद यहाँ पे दे रखा है information about city of examination centre, वो 1 वीक बिफोर द एग्जामिनेशन यानी कि संडे 15 सितंबर से 1 वीक पहले आपका आ जाएगा। अपलोड ऑफ एडमिट कार्ड भी आपका 2 डे बिफोर द एग्जामिनेशन, तो, तो, तो वो 2 दिन पहले ही आता है। इसके बाद देख लीजिए date of CBT for stage 1 examination, तो आपका होगा ये सितंबर 15 संडे पड़ रहा है आपका, उस दिन 2024 में ही होगा। इसके बाद date of state second examination आपका 4 अक्टूबर फ्राइडे है, जिस दिन 2024 को आपका होगा। रिजल्ट आपका to be announced in due course of time. Examination centres आपके सिटीज़ ऑल ओवर इंडिया रहेगी आपकी, तो आपके ऑल ओवर इंडिया में जितनी सिटी हैं उसमें आपके एग्जाम्स हो सकते हैं। यहाँ पे दे रखा है कि important please visit the website, यहाँ पर एम्स की वेबसाइट बता रखी है, in as all important notice, कोई भी आपका संशोधन वगैरह होता है, एडेंडम हो गया, कॉरिजेंडम हो गया, अपडेट ईटीसी, तो आप हमारे यूट्यूब चैनल पर जुड़ जाइए, इसके रिगार्डिंग कोई भी अपडेट आएगी हम आपको जरूर प्रोवाइड करवाएंगे। अब आपको हम डिटेल नोटिफिकेशन इसका दिखा देते हैं।
यहाँ पे दिया हुआ है All India Institute of Medical Sciences New Delhi, total 19 page का ये नोटिफिकेशन है। तो यहाँ पे दे रखा है कि नर्सिंग अफसर रिक्वायरमेंट कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट होता है ये NORCET 7, नोटिस नंबर बयासी दो हज़ार चौबीस, डेट एक आठ दो हज़ार चौबीस। अब आपके लिए इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर मैं एक लाइन बता देता हूँ आपको, एट्टी टू बयासी, ठीक है, 2024। अगर आपका कोई भी नॉर्केट 6 से रिजल्ट आता है, एडमिट कार्ड आता है, उसका कोई भी नोटिस आता है, आपका सिंगल भी नोटिस आएगा तो उस पर ये एडवर्टाइजमेंट नंबर आपका ज़रूर पड़ा होगा। इसके बाद आप देख लीजिए यहाँ पे दिया हुआ है online application is invited for the nursing officer requirement common eligibility test NORCET 7 for the requirement of nursing officer post at level 7 in the pay matrix आपका रहेगा प्री रिवाइज्ड पे बैंड 2 रहेगा, जो कि आपका तिरानवे सौ से चौंतीस हज़ार आठ सौ विद ग्रेड पे आपका रहेगा इसमें छियालीस सौ। ग्रुप बी की आपकी पोस्ट रहेगी for AIIMS New Delhi and other AIIMS. तो एम्स दिल्ली के अलावा भी अदर एम्स है, तो उसकी भी लिस्ट यहाँ पर अवेलेबल है। Vacancies in the respective institute यहाँ पे दे रखा है कौन कौन इसमें अप्लाई कर सकता है। तो एसेंशियल क्वालिफिकेशन आप देख लीजिए। सबसे पहले ये बीएससी ऑनर्स नर्सिंग है आपके पास तो अप्लाई कर सकते हैं, या आपके पास BSc nursing from an Indian nursing council से है, state nursing council recognise institute और यूनिवर्सिटी है, तो कोई एक सिंगल क्वालिफिकेशन इनमें से है आपके पास जो दी गई है, तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। एक बात और देख लीजिए, BSc post certificate post basic BSc nursing from an Indian nursing council, state nursing council recognise institute university है। रजिस्टर आपका ज़रूर होना चाहिए as a nurse and midwife with state Indian nursing council में। इसके अलावा आप देख लीजिए बीएससी नर्सिंग के बाद इसमें जीएनएम वालों को भी अप्लाई कर सकते हैं। तो बीएससी नर्सिंग की एलिजिबिलिटी ऊपर दे रखी है, इसके अलावा आपको कोई भी एक्सपीरियंस वगैरह नहीं चाहिए। बट जीएनएम में कंडीशंस होती हैं। नंबर 1 देख लीजिए, जीएनएम होना चाहिए कोर्स आपका स्टेट नर्सिंग में आपका वहाँ पर रजिस्ट्रेशन होना चाहिए, रजिस्टर्ड आपका होना चाहिए as a nurse and midwife in state, तो कोई सिंगल, ठीक है, इंडियन नर्सिंग काउंसिल में। और यहाँ पे दे रखा है 2 साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए, वो भी 50 बेडेड हॉस्पिटल का, ठीक है। आपने जो एक्सपीरियंस लिया हो वो अस्पताल आपका 50 बेडेड हो। यहाँ दे रखा है remark the required 2 year of experience as in above in an essential certification and to be valid the experience shall be acquired after obtaining essential qualification. तो आपका जो एक्सपीरियंस होना चाहिए ऑब्टेनिंग जो आपके एसेंशियल क्वालिफिकेशन जीएनएम के बाद का होना चाहिए, वो भी कंप्लीट होने के बाद कोर्स, ठीक है। इसके बाद देख लीजिए एज, तो कौन-कौन इसमें अप्लाई कर सकता है, तो यहाँ पे दी हुई है फॉर ऑल एम्स बिटवीन 18 से 30 एज वाले इसमें अप्लाई कर सकते हैं। और अगर आप 30 से ऊपर हो गए हैं as per detail on age relaxation आप ले सकते हैं, वो आप कैटेगरी के अकॉर्डिंग आपको मिलेगा। General condition subject to age relaxation as per requirement rules of respective institute और हॉस्पिटल्स। यहाँ पे दिया हुआ है कि आपकी जो एज काउंट होगी 30 साल, वो आपकी काउंट होगी 18 से 30 साल जो काउंट होगी वो आपकी जो लास्ट डेट दे रखी है तब से काउंट होगी। अब फीस की बात कर लेते हैं, तो अगर आप जनरल ओबीसी कैंडिडेट है तो आपको तीन हज़ार रुपये इसमें जमा करना पड़ेगा। इसके बाद देख लीजिए S C S T candidate हैं और ई डब्ल्यू एस हैं तो चौबीस सौ रुपये आपकी फ़ीस जमा करनी पड़ेगी। पर्सन विद डिसेबिलिटी, ठीक है, दिव्यांगजन हमारे भाई बहन हैं तो आप जीरो फीस आपको जमा करनी पड़ेगी। इसके बाद देख लीजिए यहाँ पे दे रखा है कि आपकी यहाँ पर application fees of S C S T candidate who appear in the examination, तो एस सी एस टी के जितने भी कैंडिडेट इस एग्जाम में बैठेंगे सिर्फ उनकी ही फीस रिफंड होगी। मैं लाइन पढ़ के बता दे रहा हूँ, S C S T candidate who appear in the examination will be refunded after the declaration of result is due courses of time after verification S C S T certificate to be uploaded at a later stage. तो इसमें ऐसा होता है कि आपने फॉर्म भरा, फॉर्म भरने के बाद आपको क्या करना होगा, एग्ज़ाम देने जाना होगा। अगर आपने एग्ज़ाम दिया है तो आपको उसके रिजल्ट के बाद इसमें एक ऑप्शन खुलता है, उसमें आपको अपना कैटेगरी सर्टिफिकेट लगाना पड़ता है, फिर आपकी फ़ीस रिफंड हो जाती है। अगर आप एग्ज़ाम देने नहीं जाते हैं तो आपकी फ़ीस रिफंड नहीं होगी, ठीक है। इसके बाद देख लीजिए यहाँ पे दे रखा है कि स्टेज वन आपका कब होगा, पंद्रह सितंबर को होगा, स्टेज टू आपका चार अक्टूबर को होगा, ठीक है। इसके बाद जनरल कंडीशंस भी आपको बता रखी हैं, एम्स की वेबसाइट पे आप जा सकते हैं, यहाँ पर इंपॉर्टेंट डेट दे रखी है। ऑनलाइन एप्लीकेशन एक आठ से अप्लाई होना चालू हो गए हैं, इक्कीस आठ तक अभी मैंने आपको इंपॉर्टेंट डेट बता रखी थी। यहाँ पे दे रखा है कि candidate are advertise to self check their eligibility before applying to any post of in scope. Next देख लीजिए यहाँ पर दे रखा है, एक सेकेंड, अब आपको मैं आगे लेके जाता हूँ। एज रिलैक्सेशन के बारे में बता रखा है, जो तीस साल से ऊपर के हो गए हैं उन वो लोग अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप एस सी एस टी के कैंडिडेट हैं तो पाँच साल का आपको एज रिलैक्सेशन मिलेगा। ओ बी सी के हैं तो दस तीन साल का मिलेगा। पी डब्ल्यू बी डी के हैं तो दस साल का यहाँ पर मिलेगा। यहाँ पर P W B D plus O B C के हैं तो तेरह साल का, P W B D plus S C S T से हैं तो पंद्रह साल का, एक्स सर्विस मैन है तो पाँच साल का आपको मिलेगा। वो भी यहाँ पे देखा है कि सेंट्रल गवर्नमेंट सिविल इन एम्प्लॉय हैं तो पाँच साल का, ठीक है। जनरल अनरिजर्व से है तो, और सेंट्रल गवर्नमेंट से ओबीसी के एम्प्लॉय हैं तो यहाँ पर आठ साल का, S C S T central government से हैं तो दस साल का आपको यहाँ पर एज रिलैक्सेशन यहाँ पर मिलेगा। कैटेगरी सर्टिफिकेट के बारे में भी आपको बता रखा है, अच्छे से देख लीजिएगा, एन सी एल और ई डब्ल्यू एस के बारे में। नेक्स्ट हम देखते हैं यहाँ पर आपको बता रखा है जो आपका pattern and scheme of examination जो रहेगा, यहाँ पर आपका NORCET examination will be conducted in two successive stage आपका होता है नॉर्केट प्राइमरीली, ठीक है। प्री होता है आपका और मेन होता है। पहले बता रखा है स्टेज में नॉर्केट प्री होता है, स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन आपको बता रखा है। यहाँ पर आपका टोटल हंड्रेड मार्क्स का ये एग्जाम होगा। यहाँ बताया गया है कि the duration of the examination shall be नब्बे मिनट की होगी, ठीक है, हंड्रेड मार्क्स का होगा। और ईच क्वेश्चन आपका दे रखा है फोर अल्टरनेटिव इसमें आपके ईच क्वेश्चन मिलेंगे, ठीक है। वही आपका एमसीक्यू बेस्ड होगा।
नेक्स्ट है MCQ related to general knowledge, aptitude and 80 MCQ आपके होंगे related to syllabus of nursing courses से, ठीक है। और आपकी जो एसेंशियल क्वालिफिकेशन होगी उससे, उसके बाद दे रखी है निगेटिव मार्किंग वन बाई थर्ड की आपकी रहेगी, यानी कि अगर आपके तीन क्वेश्चन गलत हैं तो आपका पूरा का पूरा एक नंबर यहाँ पर कट जाएगा। यहाँ पे दे रखा है question paper will be divided in five section, तो पाँच सेक्शन में आपका होगा। ईच ऑफ अठारह मिनट ड्यूरेशन आपकी होगी, which where each section will contain twenty question आपके दे रखे होंगे। इसके लिए मैं एक डिटेल आपके लिए वीडियो बना दूंगा दोनों के रिगार्डिंग, ठीक है। मेन भी दे रखा है यहाँ पर। इसके बाद preparation of list of qualified आपकी कैसी बनेगी इसके बारे में भी मैं अच्छे से आपको बात करूँगा। अब देख लेते हैं इसमें कौन कौन से एम्स हैं। तो यहाँ पर देख रखा है कि आपको list of AIIMS where number of post for requirement of nursing officer may be notified in due course of time. तो एम्स बठिंडा है जो कि पंजाब में स्थित है, वेबसाइट भी प्रोवाइड है और आप यहाँ पर एड्रेस भी देख सकते हैं। इसके बाद एम्स भुवनेश्वर उड़ीसा में है, एम्स बिलासपुर हिमाचल प्रदेश में है और एम्स डिब्रूगढ़ आपका झारखंड में, एम्स गोरखपुर आपका उत्तर प्रदेश में है। इसके बाद देख लीजिए एम्स गुवाहाटी है आपका सिक्स नंबर पे। इसके बाद एम्स जोधपुर आपका राजस्थान में है, एम्स कल्याणी आपका वेस्ट बंगाल में है, पश्चिम बंगाल, एम्स मंगलगिरी आपका आंध्र प्रदेश में है, एम्स नागपुर आपका महाराष्ट्र में है। इसके बाद एम्स न्यू दिल्ली तो आपको फेमस है ही। इसके बाद एम्स पटना आपका बिहार में है, एम्स रायबरेली भी आपका उत्तर प्रदेश में है, एम्स ऋषिकेश भी आपका उत्तराखंड में है। इसके बाद एम्स विजयपुर भी बना हुआ है जम्मू कश्मीर में जो कि स्थित है, ठीक है। तो आप अच्छे से देख लीजिए, यहाँ पे दे रखा है इंपॉर्टेंट एक पॉइंट दे रखा है, as per decision in four meeting in C I B held in सत्ताईस जुलाई दो हज़ार उन्नीस को हुई थी, तो अस्सी percent seats are reserve for female. तो इसमें देख सकते हैं अस्सी परसेंट जितनी भी सीटें होंगी वो फीमेल के लिए रिजर्व है, सिर्फ बीस परसेंट सीट यहाँ पर मेल्स कैंडिडेट के लिए है, ठीक है। तो इसकी सीट्स के बारे में बात ही कर लूँगा अभी, ठीक है। तो आपको ये पीडीएफ मैं प्रोवाइड करवा दूंगा। यहाँ पर आपको सर्टिफिकेट्स के बारे में भी बता रखा है, ये भी देख लीजिए आप, जैसे कि यहाँ पर एक दे रखा है, ठीक है, certificate regarding physical limitation of examining examine taking computer based test यहाँ पे दे रखा है। इसके बाद देख लीजिए यहाँ पर और भी दे रखे होंगे कैटेगरी सर्टिफिकेट के बारे में भी यहाँ पर बता रखा होगा। तो ये पीडीएफ आपको कहाँ मिलेगी? आपको ये पीडीएफ हमारे TELEGRAM ग्रुप में मिल जाएगी। TELEGRAM ग्रुप की लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगी। आप सर्च भी कर सकते हैं TELEGRAM पे MLT journey double six seven five. और ऐसी ही गवर्नमेंट अपडेट के लिए हमारा चैनल लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। इसके रिगार्डिंग कोई भी अपडेट आएगी तो मैं आपको पूरी देने की कोशिश करूँगा। और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.